Welcome back once again. आज हम अपने इस वीडियो में करेंगे class8th English the English channel book का chapter 9 Banks Bonds and the Betwa. हम इस वीडियो में इसका हिंदी Explanation देखेंगे और इसका सोल्यूशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो जैसे कि हमने ये टाइटल पढ़ा, ये चैप्टर बेतवा नदी के बारे में है विच ओरिजिनेट्स इन मध्य प्रदेश। तो चैप्टर स्टार्ट करते हैं। So India is a land of rivers. जैसा कि हम सब जानते हैं कि भारत नदियों का देश है। They are source of fresh water, yet a mere 4% is available for consumption. तो हम ये तो जानते हैं कि हमारा देश नदियों का देश है, वे मीठे पानी के स्रोत भी हैं, फिर भी हमारे पास केवल 4% ही है जिसे हम यूटिलाइज कर सकते हैं, अपने यूज़ में ला सकते हैं। So discuss with your partner the ways in which we can conserve water. तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि अपने आ, साथी के साथ उन तरीकों पर चर्चा करें जिससे कि हम पानी का संरक्षण कर सकें, उसको सेव कर सकें फ्यूचर के लिए। लियोनार्डो दा विंची फेमस। तो पहले तो हम ये जान लें कि ये वर्ड जो है रिनाइसेंस पॉलीमैथ, इसका क्या मतलब है। रिनाइसेंस का मतलब होता है पुनर्जागरण, फिर से जागना। और जो यहाँ पर वर्ड दिया गया है रिनाइसेंस पॉलीमैथ, ये लियोनार्डो दा विंची के लिए बोला गया है और इसका मतलब ये होता है a very clever man who is good at many different things. एक चालाक व्यक्ति जो कई चीज़ों में गुणी है, कई चीज़ों को बहुत अच्छे से जानता है। तो इसमें लियोनार्डो दा विंची और दूसरे हैं माइकल एंग्लो। तो ये जो जो हैं इनकी इन उनका कहना था कि water is a driving force of all nature. तो इनके कथन के अनुसार हम ये जान सकते हैं कि जो जल है वो हमारी सारी प्रकृति की प्रेरक शक्ति है। Prerna is a research student who did a walking tour of the river Betwa organized by the Vedantam Indian Foundation. Prerna एक लड़की का नाम है। प्रेरणा जो है वो एक शोध छात्रा है जो रिसर्च कर रही है, जिन्होंने वेदितम इंडिया फाउंडेशन द्वारा आयोजित बेतवा नदी का जो भ्रमण है उसमें उसने ज्वाइन किया है। Let us go through Prerna's reflection. तो हम यहाँ पर प्रेरणा का नज़रिया देखेंगे that she pen down in her journal on his on this walk tour. तो उसने जो ये यात्रा, पैदल यात्रा है, उसके दौरान जो अपनी पत्रिका में अपने विचारों को प्रकट किया है उसको हम इन इस चैप्टर में देखेंगे।
Day 1, 11 January, it's first P M and we get our first sighting of the river. तो वो बताती हैं कि पहला दिन है और डेट है 11 जनवरी, दोपहर के 1 बजे हैं और हमें नदी का पहला दर्शन मिलता है, यानी वो बेतवा नदी का पहला दर्शन करती हैं। We have finally reach the banks of the Betwa, और हमें आखिरकार, अ, जो बेतवा नदी का तट है उस पर पहुँच ही गए। The sun is high in the sky. अब जैसे कि दोपहर का समय था तो सूरज जो है वो बिल्कुल आसमान पर था। Making its presence felt and the air smells like an afternoon meant for a siesta. Siesta मतलब शॉर्ट नैप, छोटी जो नींद ली जाती है। हवा में ऐसी गंध आ रही थी जैसे दोपहर के समय विश्राम के लिए हो, यानी जो हल्की हल्की भीनी भीनी खुशबू आ रही थी, तो मन कर रहा था कि थोड़ी देर के लिए सोए जाया जाए। We pause and hydrate our self, इसीलिए हम वहीं पर रुक गए और थोड़ी देर के लिए अपने आप को पुनः हाइड्रेट करने का सोचा। The river looks a scantling blue beneath the afternoon sun. तो यहाँ पे नदी का नज़ारा कैसा था? नदी का नज़ारा था चमकदार नीले रंग का, जो, अ, सूरज की रोशनी की वजह से चमक रहा था। We meet several people along the way, village women brooming their courtyards, farmer pausing their day-long work, herdsmen tending to their animals, youngsters sitting beneath the shade of trees and chatting lazily. तो यहाँ उस समय गांव का विवरण दिया हुआ है। विलेज वुमेन यानी जो गांव की औरतें थीं वो अपने आंगन में झाड़ू लगा रही थीं। जो किसान थे वो अपने दिन भर के काम से रुकते हैं, मतलब अपने काम को पॉज करते हैं। चरवाहे अपने जानवरों की देखभाल करते हैं और जो युवा हैं वो पेड़ों की छाया के नीचे बैठे हैं और बस आलस भरी बातें कर रहे हैं, यानी नॉर्मल चैटिंग कर रहे हैं। My notebook scrolled with observation and anecdotes from the field has been worn soft by the journey. तो मेरी एक नोटबुक है, उसमें क्षेत्र की टिप्पणियाँ और उसमें जो छोटी-छोटी स्टोरीज़ हैं उनसे भरी हुई है और यात्रा के कारण ख़राब हो गई है। Scratches of sand and charcoal illuminate some of its corner and the cover picture of Amrita Pritam, the poet, resting on its blood red cover with a pen in her hand, writing about Waris Shah and the tragedy of partition. तो वो बताती हैं कि उसमें कुछ स्क्रैचेस पड़ गए हैं सैंड के और चारकोल के, खरोंचे टाइप की पड़ गई हैं और जो कवर पेज है उसमें कवित्री अमृता प्रीतम की तस्वीर है जो हाथ में कलम लिए हैं और इसका जो, अ, कवर पेज है वो रेड कलर का है, लाल रंग का, और वारिस शाह और विभाजन की जो बातें हैं उनके बारे में लिख रही हैं, ट्रेजेडी के बारे में।
क्या लिखा है? ਅਜ ਅੱਖਾਂ ਵਾਰਿਸ ਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਕਿਤੋਂ ਕਬਰਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਬੋਲ, ਤੇ ਅਜ ਕਿਤਾਬੇ ਇਸ਼ਕ ਦਾ कोई अगला वरखा फूल। तो ये उनकी पोइट्री दी हुई है। A woman preparing for her one pot leafy vegetable dish for the day. और यहाँ पर जो एक महिला है वो दिन भर के लिए अपने वन पॉट मील का मतलब होता है कि एक सब्जी बना रही है और वो तैयार कर रही है अपने घर के लिए। 3:47 PM lunch break now. तो अब दोपहर का समय हो गया है और अब ये लंच ब्रेक है। We have halted at a farmer's hut in his fields, a little away from the river but very much by its banks. तो हम नदी से थोड़ी दूर लेकिन नदी के किनारे एक किसान की झोपड़ी में रुके हैं और वो भोजन के लिए रुके हैं। मस्क मेलन यानी खरबूजा, वाटरमेलन तरबूजा, कुकम्बर खीरा ककड़ी, मस्टर्ड फील्ड्स। तो ये जो आसपास, अ, खेत हैं वो सरसों के हैं और खरबूजे तरबूजे के हैं। Raj Bahadur ji also a farmer, और जहाँ पर रुके हैं तो वो भी एक किसान हैं जिनका नाम है Raj Bahadur. Tells us a story of Lord Rama. Rama walked the same route we are following now, he says. और वो भगवान राम के बारे में कथाएँ बताते हैं कि जो राम जी थे जब वो वनवास गए थे तो वो इसी रूट को फॉलो करते हुए गए थे, उन्होंने बताया। Popular stories often have disputed origins. तो लोकप्रिय कहानियों की उत्पत्ति अक्सर विवादित होती है। Then they linger, फिर वे भटकते हैं। ट्रैवल एंड ट्रांसफॉर्म, यात्रा करते हैं, रूपांतरित होते हैं। Changing shape along the way, अपने रास्ते बदलते हैं, उनके आकार, उनका दिशा बदलते हैं। Stories have the way of attaining a life larger than truth itself. और जो कहानियाँ हैं वो सत्य से भी बड़ी जीवन प्राप्त करने का एक तरीका होती हैं। रिवर्स टू फ्लो सिमिलरली, और नदियों का भी कुछ ऐसा ही रूप होता है। उन्हें जैसे भी अपने आप को बदलना होता है वो वही दिशा पकड़ लेती हैं। They change course when they deem to it right. जहाँ उन्हें सही लगता है वो उसी तरफ बहने लगती हैं और रास्ता बदल देती हैं। Sweeping away village, house, livestock, people and memories. और वो अपने साथ साथ गांव, घरों, मवेशियों, लोगों और यादों को भी बहा ले जाती हैं। Rivers have a way of attaining a shape larger than itself. और नदियों के पास जीवन से भी एक बड़ा आकार प्राप्त करने का तरीका होता है।
I remember the tea Raj Bahadur ji made for us. मुझे याद है जो राज बहादुर जी ने हमारे सबके लिए चाय बनाई थी। Tea before a meal always, that must be Bundelkhand's covert rule. भोजन से पहले हमेशा चाय, ये अवश्य ही बुंदेलखंड का गुप्त शासन रहा होगा, यानी ये नियम पहले से चलता चला आया होगा। With raw milk and generous doses of sugar, कच्चे दूध और चीनी की बहुत ज़्यादा मात्रा के साथ, यानी वहाँ की चाय जो है वो बहुत मीठी होती है। It keeps them going from field to field at night, keeping them alert while they fend off the troublesome blue bull and abandoned cattle that attack the crops and ruin them. वे उन्हें रात में एक खेत से दूसरे खेत में जाने में मदद करता है और उन्हें परेशान करने वाली जो नील गायें हैं और छोड़े गए मवेशी हैं उनसे बचाते समय सतर्क रखती है, जो फसलों पर हमला करते समय उन्हें बर्बाद कर देते हैं। It also fuels storytelling, especially in the winters when the weather allow one to sit, to pause, to reflect and remember how terrible hot Bundelkhand becomes in the summers. तो देखिए, जाड़े में बहुत ठंड होती है और ये कहानी कहने को भी बढ़ावा देते हैं, खासकर से सर्दियों के मौसम में जब बहुत ठंड होती है, किसी को बैठने, रुकने और प्रतिबिंबित करने या याद करने की अनुमति देती है। गर्मियों के बुंदेलखंड कितना गर्म हो जाता है उतना सर्दियों में ठंडा भी हो जाता है। He tells us when we mention about the afternoon heat. वो हमें बताते हैं दोपहर की गर्मी का जिक्र करते हुए कि बहुत ज़्यादा गर्म होती है जब, but the melons are ripe by then, लेकिन तब तक खरबूजे पक चुके होते हैं। And you can smell their sweetness everywhere, और आप वहाँ के आसपास में उसकी मिठास की खुशबू को महसूस कर सकते हैं। I was seriously craving for a bite of Bundelkhand's headily sweet musk melon. और वो बताती हैं कि, अ, मैं सचमुच बुंदेलखंड के जो मीठे खरबूज हैं उनके टुकड़े की टुकड़े को तरस रही थी, मतलब कि मुझे ऐसा लग रहा था कि वो कहीं से खाने को मिल जाए। We talk about the river, we talk about our journey. हमने, अ, नदी के बारे में बात की, हमने अपनी यात्रा के बारे में बात की। I thought you must have lost your way. You could have gone to the main road and easily taken a bus to reach your destination, he kindly told us. तो यहाँ पे राज बहादुर जी ने हमसे बहुत सज्जनतापूर्वक, बड़े प्यार से हमसे कहा कि मुझे लगा कि आप अपना रास्ता भूल गए होंगे, आप मुख्य सड़क पर जा सकते थे और आसानी से अपने डेस्टिनेशन तक पहुँचने के लिए बस ले सकते थे।
No, we will walk along the river. तब हमने उन्हें करेक्ट किया कि नहीं नहीं, हम रास्ता नहीं भूले हैं, हम नदी के किनारे चलेंगे। The farmer chuckled in response. और वो जो फार्मर थे यानी जो राज बहादुर जी थे वो हंस पड़े। When asked about the Betwa and the memories they hold of the river from their yesteryears, they told us that not much has changed in the quality of the water in the river, but the jungle has rapidly disappeared. तो जब उनसे बेतवा और नदी से जुड़ी हुई पुरानी यादों के बारे में पूछा गया तो उन्होंने हमें ये बताया कि नदी का पानी की जो क्वालिटी है, जो गुणवत्ता है, उसमें कोई ख़ास बदलाव नहीं आया है, लेकिन जंगल तेज़ी से गायब हो रहा है। They spoke with a certain sense of nostalgia about the big animals that roamed the jungles when they were young, keeping their livestock in danger. उन्होंने ये भी एक ख़ास बात बताई कि पुरानी यादों के साथ-साथ उन बड़े जानवरों के बारे में बात की जो बचपन में जंगलों में घूमते थे और अपने पशुओं को खतरे में रखते थे। We had to be alert all the time to keep them safe, not anymore. और हम उन्हें सुरक्षित रखने के लिए हर समय सतर्क हमें रहना पड़ता था, अब और नहीं रहना पड़ता। It is astonishing how slowing down brings things into notice and perspective. तो ये आश्चर्यजनक है कि कैसे धीमा होना से चीज़ें नोटिस की जा सकती हैं, परिप्रेक्ष्य में आ जाती हैं। मतलब जब हम तेज़ रफ्तार से जीवन में आगे बढ़ते हैं तो बहुत सारी छोटी-छोटी चीज़ों को हम नज़रअंदाज कर देते हैं, लेकिन यहाँ स्लो डाउन होने का मतलब है कि कैसे हम धीमे पड़ते हैं या रुक-रुक के काम करते हैं या टाइम लेके काम करते हैं, तो छोटी-छोटी चीज़ें भी हमें साफ दिखाई पड़ती हैं। The 10-day walk allowed a necessary pause from our otherwise fast-paced lives. 10 दिन की पैदल यात्रा ने हमारे तेज़ तरार जीवन से एक आवश्यक विराम ले लिया था। तो जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि जब हम कोई चीज़ों को काफ़ी स्लो डाउन मोड में देखते हैं, यानी हम अपनी तेज़ तरार लाइफ को बहुत पॉज करके, तो बहुत ऐसी छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं जो नोटिस में आती हैं। हम अपनी खुशियों को, चीज़ों को नज़रअंदाज कर देते हैं क्योंकि हमारे पास उन चीज़ों के लिए समय नहीं होता। लेकिन जैसा कि यहाँ पर वो पैदल यात्रा हो रही है और छोटी-छोटी चीज़ें नज़रिए में आ रही हैं, तो हम देख पा रहे हैं कि क्या बदलाव हुए हैं। Our pace determine the stories we tell as it affect the manner in which we record them. और हमारी गति के द्वारा बताई गई कहानियों को निर्धारित करती हैं क्योंकि हमारे द्वारा उन्हें रिकॉर्ड करने के तरीके को प्रभावित किया जा रहा है, मतलब हम उन्हें रिकॉर्ड कर सकते हैं।
वॉकिंग इन्फ्लेट्स टाइम, चलने से हमारे समय जो है बढ़ जाता है, पैदल चलने से समय बढ़ जाता है। और कैसे बढ़ जाता है? जब हम पैदल चलते हैं तो हम टाइम लेके चलते हैं। It took us a while to adjust our self to the rhythm we had set out on the 10 days by the river. हम खुद को उस लय में समायोजित करने में थोड़ा समय लगेगा, क्योंकि हम 10 दिनों तक नदी के किनारे निकले थे और वहाँ का सब आसपास का नज़रिया हमने लिया। बट वंस वी डिड, लेकिन जब एक बार हमने ऐसा किया तो it brought out conversation on things that would have otherwise gone amiss in daily buzz of things. तो यहाँ पे बात इसी बात की हो रही है, जो हमारी डेली लाइफ है, जो इतनी फास्ट लाइफ है, हम उसमें इन चीज़ों को नोटिस नहीं कर पाते हैं। और इसीलिए जब हमने इस चीज़ के लिए 10 दिन नदी के किनारे निकाले तो हमने उन छोटी-छोटी चीज़ों को जो कि रोज़मर्रा के चर्चे में गायब हो जाती हैं, उन चीज़ों पर बातचीत शुरू की। My walking partners, the avid bird watchers that they were, took elaborate pause to study the landscape and make list of the birds they saw. मेरे साथ चलने वाले साथी, वे शौकीन थे, वो पक्षी प्रेमी थे, यानी बर्ड लवर थे। उन्होंने परिदृश्य पर अध्ययन करने और उनके द्वारा देखे गए पक्षियों की सूची बनाने के लिए एक पॉज लिया, एक टाइम लिया। I had no binocular with me, मेरे पास बाइनोकुलर्स नहीं थे, and failed to recognize the species और रिमेंबर देयर नेम्स। इसीलिए मैं उन प्रजातियों को पहचानने और उनके नाम याद रखने में असफल रही। But indulging in those moments of pause to try and see what they did so easily opened my mind to noticing what I ordinarily do not. लेकिन जैसे कि मैं, मेरे पास दूरबीन नहीं थी तो मैं उन्हें ठीक से नहीं देख पाई, असफल रही, लेकिन उन क्षणों को रुक रुक कर देखने की कोशिश की और वे इतनी आसानी से क्या करते हैं, मेरे दिमाग ने उन चीज़ों पर ध्यान दिया और मैं खुलकर उनको मतलब महसूस कर पाई। आमतौर पे मैं ये सब नहीं करती। I saw them, the birds without name tags though, but I saw. चिड़ियाँ बिना नाम के टैग वाली जो कि मैंने देखी। It set me on my own string of thought, और इससे मैंने अपने विचारों के द्वारा, मतलब अपने मन के तार जो थे वो सेट किए, मुझे अपने विचारों की श्रृंखला स्थापित करने का मौका मिला। Do we as student, scholar, professional and policy maker fail to see because the structure we have built around us offer no possibilities?
क्या हम छात्र या फिर विद्वान या प्रोफेशनल होने के नाते इन सब चीज़ों को देखने में सफल हो सकते हैं? नहीं, हम असफल हो जाते हैं, क्योंकि हमने अपने चारों ओर जो संरचनाएँ बनाई हैं उनमें कोई संभावनाएँ हैं ही नहीं। हम तो यही मान लेते हैं कि हाँ ये ऐसा है और ये ऐसा है, लेकिन जब हम चीज़ों को बारीकियों से देखते हैं तो हम उन्हें अपने विचारों के हिसाब से देख पाते हैं। To pause, reflect, listen, understand and empathise. तो हम यहाँ पर रुकें, विचार करें, सुनें, समझें और अपनी सहानुभूति को व्यक्त करें। It was that where the gap lies, और यहीं पर अंतर है between the privileged and the disposed, between the urban and the rural. This cerebral but also physical and fundamental difference of how we relate with time and space. तो यहाँ पर हम बात करें विशेष अधिकार प्राप्त या फिर वंचितों के बीच में, या शहरी या गांव के गांव वालों के बीच में, ये केवल मस्तिष्कीय नहीं बल्कि भौतिक और बुनियादी अंतर भी है, क्योंकि हम समय के साथ उतना ज़्यादा नहीं सोच पाते जितना वो गांव में रहकर उन चीज़ों को ऑब्जर्व कर पाते हैं। For the village people of Bundelkhand who live close to the Betwa and depend on it for their survival, the trope of nostalgia of superior ecological reality remains a constant. तो बुंदेलखंड के जो ग्रामीण लोग हैं, जो बेतवा के करीब रहते हैं और अपने अस्तित्व के लिए उस पर निर्भर हैं, उनके लिए ये बेहतर पारिस्थितिक वास्तविकता को पुरानी यादें निरंतर बनी रहती हैं, मतलब वो वहाँ पर कांस्टेंट हैं। A lot of elderly people, जो वहाँ पे जो बुज़ुर्ग लोग हैं, मोस्टली फार्मर्स और हर्ड्समैन वी इंटरेक्टेड विद, जिनसे हमने बात की, जिसमें कि किसान थे, चरवाहे थे, recall times in their adolescence when the jungle were thicker and there was no dearth of fruit-laden trees for the hungry shepherd resting beneath their shade for a quick siesta. तो वो बत-, उनसे हम बात कर सकते हैं कि जब वो अपने युवा अवस्था में थे तो जंगल जो है वो कितना ज़्यादा घना था, तब कोई भी ऐसी, अ, जो भूख, जो चरवाहे हैं वो भूखे नहीं रहते थे, क्योंकि पेड़ जो थे वो फलों से लदे थे, फलों की कमी नहीं थी और छाया थी जिसके नीचे वो आराम कर सकते हैं, सो सकते हैं, थोड़ी देर नींद ले सकते हैं। There are no more trees like that, अब बिल्कुल भी उस तरीके के पेड़ नहीं हैं। Only the Prosopis juliflora, also known as Dakhini Yakikar, that has Spread like the wildfire and invaded our landscape, robbing our livestock of their food. तो केवल प्रोसोपिस जूलीफ्लोरा, जिसे कि दखनी या किकर के नाम से भी जाना जाता है, वो जंगल में आग की तरह फैल गया है, इतना ज़्यादा मात्रा में है और हमारे परिदृश्य पर आक्रमण कर हमारे पशुओं का भोजन छीन रहा है। No more mungers resting by the bank. तो मुंगर होते हैं, मुंगर की मीनिंग देखिए दी हुई है। Munger means people who attacks to intend to rob, जो लुटेरे होते हैं मुंगर्स उनको बोलते हैं। और यहाँ पर बताया गया है no more mungers resting by the bank, यानी बैंक के किनारे, तट के किनारे अब आपको लुटेरे नहीं मिलेंगे। The changes they recall of the rivers is always interestingly through the landscape and the biodiversity. क्योंकि नदी में जो बदलाव वे याद करते हैं वह हमेशा इंटरेस्टिंग होते हैं, परिदृश्य और जैव विविधता के माध्यम से होते हैं। The rivers is pretty much the same, जो नदी है वो लगभग वैसी ही है। It is a big and still as beautiful and divine, उतनी ही सुंदर, उतनी ही दिव्य जैसे वो पहले थी। Walking along the Betwa those ten days was full of revelation. Betwa के किनारे चलना वो दस दिन रहस्य से भरे हुए थे। I found warmth and welcome in the remotest of villages and the humblest of abode. और मुझे दूर दराज के गांव और सबसे साधारण निवासियों की गर्मजोशी और स्वागत जो मिला, जो प्यार मिला, उसे हमने महसूस किया। There was fire to warm our tired bodies and tea and food served with big smile and even bigger heart. जो हमारे थके हुए शरीर थे उनके ताप, उसको तापने के लिए आग, चाय और खाने के लिए जो भोजन दिया गया बड़ी स्माइल के साथ और खुले दिलों के साथ। When you are going on foot, you access a much larger terrain of both landscape and humans. जब आप पैदल यात्रा कर रहे होते हैं तो वहाँ के परिदृश्य और मानवों को बहुत गहराई से महसूस कर पाते हैं। The odds, of course, can be several. The ubiquitous Dakhini that has spread in Bundelkhand like an epidemic, the sudden change of terrain forcing us to quickly adapt our steps and the chance of going astray when network fails to work. निसंदेह संभावनाएं कई हो सकती हैं। दक्षिणी जो एक महामारी की तरह बुंदेलखंड में फैल गई है, इलाके में अचानक परिवर्तन जल्द ही अपने कदमों को अनुकूलित करने के लिए मजबूर करता है और जब नेटवर्क काम करने में विफल हो जाता है, असफल हो जाता है, तो भटकने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं।
But just like that, a shepherd would appear from across the horizon, insisting on the leading the way till we felt to ease again. लेकिन ठीक उसी तरह जैसे कि एक चरवाहा अचानक से प्रकट होता था, तब हम ये महसूस कर पाते थे कि हमें रास्ता दिखाने के लिए कोई वहाँ मौजूद है। और a farmer's call from across the fields to come rest a bit while he filled up our water bottles. और खेतों के पार से किसी किसान की पुकार जो कि हमें आराम करने के लिए बोलती थी और उस दौरान हमारी पानी की बोतलों को भरती थी। On Magh Bihu, Assamese name for Makar Sankranti, we cooked and shared a simple meal of rice and lentils at a farmer's shed, quietly capturing the essence of the festival of celebrating the people whose labor makes it possible for us to sustain ourselves. तो माघ बिहू जो मकर संक्रांति का असमिया नाम है, मकर संक्रांति को वहाँ पे माघ बिहू कहा जाता है। हमने एक किसान के झोपड़े में दाल चावल का एक साधारण भोजन पकाया और शेयर किया। चुपचाप त्योहार का सार को पकड़ लिया, यानी वहाँ पे उस फेस्टिवल को मनाया। उन लोगों के जश्न मनाने के लिए हमने खुद को उनके साथ शामिल किया। साथ ही साथ He served us sweets that are typical to Magh Bihu celebrations back home. और उन्होंने हमें हमारे साथ मिठाइयाँ जो हमको दी परसी वो घर की याद दिलाती थी, बिल्कुल उसी उत्सव की तरह जैसे कि हम अपने घर में मिठाइयाँ या सेलिब्रेशन मनाते हैं, सॉरी सेलिब्रेट करते हैं। So walking slowly I discovered story that connect us. धीरे धीरे चलते हुए मुझे ऐसी कहानियाँ मिली जो हमें जोड़ती हैं एक दूसरे से, और ये सब हम तेज़ रफ्तार वाली जीवन में महसूस नहीं कर पाते। तो यहाँ पर एक स्टोरी है जो कि प्रेरणा अंजलि चौधरी ने शेयर करे हैं अपने कुछ एक्सपीरियंस को, और बताया है कि जब हम 10 दिन की यात्रा के दौरान, पैदल यात्रा के दौरान हमने बेतवा नदी के किनारे लोगों के साथ कुछ अनुभव लिए, उनको उन्होंने इस चैप्टर में मेंशन किया है। तो ये चैप्टर आई थिंक आपको अच्छा लगा होगा। पसंद आया तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, और इसका क्वेश्चन आंसर्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। और नेक्स्ट चैप्टर भी आपको जल्दी अपलोड कर दिया जाएगा। सो, अभी अब तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि आपको आने वाले वीडियोस की न्यू अपडेट्स मिलते रहें। Thank you for watching.
पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।